हलो एवरीवन वेलकम बाइट्टू में चैनल और केसे वाप सब आई होप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स समझे में होंगे तो देखिए में भी अच्छी हूँ और अभी हो रहा है सुबे का टाइम तो हम लोग नहा लिये और आने के बाद जो भी सुबे का काम था वो सब का हो गया है और अब बना रही हो में नास्ता तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रही है तो देखिए नहां पे रग दिए हमने सोया बडी तो यह सोया बडी तो इसको वालने के लिए रग दिए थोड़ी उबल जाएगी ना उसके बाद में भार निकाल लोगी और खली एक देखिए फिर है ना सोया बड़ी हमारी अच्छे से मतलब एक उबाल ले लिया था उसके बाद मिक्सिजार में घुमा लिए यह जो आलू थे इन आलू को भी मैंना हातों से मसल लूँगी अच्छे बारी और यह आलू को मसल लिया में अलू को मसलने के बाद में थाली ले थाली में आलू डाल दिये हैं उसके बाद ये जो सोया ती ना ये सोया डाल दिये और ये डालने के बाद फिर प्याद डाल दिये इसके अंदर और प्याद डालने के बाद में ये सिमला मिर्ची थी तो सिमला मिर्ची कट कर लिती बारिक और ये खेना हरी मिर्ची भी डाल दि तो टमाटर भी बारिक कट कर लिया था तो टमाटर डालने के बाद डाल दिया था हरा धनिया फिर डाल दिया था हमने चैना मसाला और नमक हल्दी और मिर्च पाउडर और ये जो है ना ये डाल रही हूं में निम्बू का सथ तो ये खटास के लिए डाल रही हूं तो अभी मे में चोटी सी तो यह बोल बनाणे के बाद मैं आ+, अब में ब्रेट ले ले लidée मिनें तो ये ब्रेट के ना किनारे किनारे निकाल रही हूं मैं आप छाओक सकते हों नई भी नीकालतो कोई बात लेकिन निकालने से अच्छा से दिखते हैं इसी लिए तो यह दीखिए lithe here निकालागी हों किनारे और यह सारी ब्रेट के किनारे मेंने निकाल ली है तो दिख änd 105 कि चाली तो हलकी सी पहले बेलन से ब्रैन नीं को विलकुल हलकी यह इसके अंदर है ना जो हमारे मसाले वाली जो यह लड़ू बनाए थे ना हमने बॉल्स यह रख रही हूं इसके अंदर और फिर ना दबा रही हो तो यह जो पानी इश्ट्रा पानी होगा न वो निकल जाएगा उसके बाद हातों से गोल गोल गुमा दूंगी तो यह हो कर लिया है जो पेले वाली ब्रेट करीती ना हमारी वस उसी तरीके से तो इसका भी पानी निकाल दिया है और पानी निकालने के बाद यह भी घुमा दी हलके हातों से तो देखिए इस तरह सी सारी बोल्स हमारी तैयार हो गई थी और यह तैयार करने के बाद में इधर कड़ में दिलते हैं लाइन के तो आफान गईने कुछा नहीं दोका है तो अफूर भूदा हो जाए दिनो जाए जब तक नहीं पलटना है तो आपयो चल्वाजी तो आकंटने लगा था इसी लिए लागे चु अप मत करना तो यह जब गोल्डन हो जाए ना उसकी बाद ही प्लटना फ्रेंट्स तो बहुत अच्छे से सिख जाएंगे और इतने क्रिस्पी रहते हैं ना सच में मैं आपको क्या बताओं बहुत क्रिस्पी रहते हैं तो देखिए यह मेंने ही ना एक बार के निकाल लिए है तो यह एक तो स्वयाविन का जो टेश्ट रहता है वह बहुत अच्छा लगता उपर से आलू फिर ब्रेट तो बहुत अच्छा लगता है खाने में यह नास्ता और जल्दी भी बन जाता फटापर तो देखिए टेमाटर सोस भी रख सकते हो हरेदनी की चटनी भी रख सकते हो तो यहा सब्सक्ति भी रख सकते हो देखिए अब बच्चों को खाने में बहुत अच्छे लगते हैं तो देखिए मेरा नास्ता आपको पसंद आया के नहीं आया प्रेंड्स और अगर पसंद आया तो प्लीज कमेंड में बताना जरूर्ण तो यह देखिए बच्चे इस तरह से और मेंने बच्चों को देख के रही मिर्ची डाली ज्यादा तेज नहीं बनाए हैं और देखे उसके बाद नास्ता हो गया था हम लोगों का फिर खाना बना लिया ता मिने तो खाने में बनाई ये जो गिल्की मिन आपको दिखाई थी ना बस गिल्की की सबजी और रोटी बन और ये देवान सर्शिता खेल रहे थे और उसके बाद है ना बच्चे को लेके उपर आ गए थी तो लीम की छाया बहुत अच्छी लग रही थी मुझे तो हम खाना खाने लग गाते तो देखिए दुफेर में मैं सोई हूँ अभी तीन बज रहे हैं और ओके फ्रेंड्स ब अच्छी बाइ बाइ बाइ